नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अशोक और आप देख रहेंगे FM News शुशान सिंग राजपूत की मोत का मामला उलसता ही जारा है इस मामली की जाच कहा होनी चाहिए और कौन करेगा लगातार इस पर सस्पेंस बना हुआ है लेकिन इसी बीच महराष्ट के मुख्य मंतरी उद्दव ठाकरे ने कहा है कि वह बॉलिवूट अभिनेता शुशान सिंग राजपूत के मोत के मामली की जाच करने में मुंबई पुलीस की दक्षता पर सवाल उठाने की कोशिश की निंदा करते हैं अभिनेता की मोत के मामले में सीबी आई जाच की बढ़ती मांग के बीच उन्होंने कहा है कि राजपूत पुलीस मामली की जाच करने में शक्षा में ठाकरे ने शुकुरवार को विपक्ष के नेता देवेंदर फंडवीज की आलोजना करते हैं की बाजपा नेता मामली की जाच करने में मुंबई पुलीस की विश्व सन्यता पर संदेज जता रहे हैं जबकि वे खुद पांच साल ता मुख्य मंत्री रह चुके हैं ठाकरे के बयान आने के बाद एक बार फिर बॉलीवूट अभिनेतरी कंग्ना रनोध वार करने का मौका मिल गया है कंग्नार नोध मुवी माफियाओं और उद्दव ठाकरे पर वार करते हुए कहा है कि दुनिया का सबसे अच्छे मुंके मंत्री कह रहे हैं कि मुझे सबूत दो इसलिए यह अब जनता के लिए है कि वे उन्हें सबूत दे लेकिन मुंबई पुलीस ने अपराग इस तल कोई सील नहीं किया कोई भी बाल किसमे या उंगलियों के निशान नहीं लिए लेकिन मुवी माफिया के सर्व शेष्ट सीम चाते हैं कि हम उसे दे उन्होंने आके कहा कि शुषान सिंग राजपूत के परिवार और मित्र समीता ने पुष्टी किये कि शुषान फिल्म इंडस्की को छोड़ना चाते थे क्योंकि उनका वहाँ पर दम उड़ता था और वो भी बहंबीत थे वो कहते रहते थे कि वो लोग उसे मार देए दुनिया के सर्व शेष्ट सीम ने दो मिनिट में अपनी हत्या आत्मत्या की गोशना की और मुवी माफियां गिदों ने मानसिक बीमारी अबियान शुरू किया